भैया रिकॉर्डिंग कर देंगे। मतलब ऐसी पूरी एकदम हमारे चैनल पर ना ऐसे डिफरेंट डिफरेंट कंटेंट आता रहता है ना। अब जैसे बहुत टाइम से कुछ थोड़ा सा रिपीटेटिव लग रहा था, वही टी डब्ल्यू एस, फिर उसके बाद लैपटॉप, फिर वही हेडफोन, फिर वही। आज कुछ डिफरेंट आइटम लाया है। projector आया हमारे पास zebronics की तरफ से, पिक्सा प्ले 11 मॉडल है इसका, और ये portable projector है, मतलब mini projector कह सकते हैं इसको। एंड इसका जो प्राइस है वो six thousand to sixty five hundred है, और ये 1080p वाला projector है। और अभी हमने कुछ टाइम पहले इन्हीं का एक ट्वेंटी फाइव थाउजेंड का projector रिव्यू किया था, जो भाई बहुत तगड़ी क्वालिटी के साथ आया था। अब ये साढ़े छह हजार रुपए मतलब अपने प्राइस को जस्टिफाई करता है। फिर चाहे मल्टीमीडिया हो, गेमिंग हो, सब करने वाले हैं इस वीडियो में, ठीक है। तो डब्बा खोलते हैं और जानते हैं फिर इस वीडियो में। तो कुछ ऐसा बॉक्स मिल जाता है हमारे को यहाँ पे, उसके अंदर से निकल जाएगा हमारा एक projector, एक रिमोट कंट्रोल, एक पावर अडेप्टर, एक एचडीएमआई केबल और एक एवी वाली जो ऑडियो केबल होती है, और ये हमारे यूजर मैनुअल। और भाई यूजर मैनुअल क्यूआर कोड वाला पेपर फुल बचाया जा रहा है कि बस यहां से स्कैन करो, ऑनलाइन देखो। नाइस इनिशिएटिव, दूसरे ब्रांड्स को भी लेना चाहिए। और भाई तुम ये देखो projector, ये मेरा हाथ है जो पहले ही बहुत छोटा है, इवन मैं भी बहुत छोटा हूँ, एंड उसके अंदर ही भाई ये इतना सा projector है। तो थोड़े से आउटर्स दिखाता हूँ आपको पहले। तो यहाँ पे कुछ ऐसा क्यूट सा projector आपको मिल जाएगा, कुछ डुअल टोन में है ये, पर्पल और व्हाइट। यहाँ हमारे सारे मीडिया बटन है जो आप रिमोट से भी कंट्रोल कर सकते हो, और ये हमारा पावर बटन है, और ये पावर एलईडी इंडिकेटर। और पीछे हमारे को फाइव वोल्ट टू एम्पियर का ये इनपुट मिल जाएगा। ये आप power bank से भी चला सकते हो projector. Micro SD card slot, headphone jack मिल जाएगा और एवी इन मिल जाएगा। एवी इन के लिए वो आपको बड़े स्पीकर लगाने और हेडफोन में आप नॉर्मल स्पीकर वगैरह कनेक्ट कर सकते हो। और ये हमारा स्पीकर हो गया, और इस तरह हमारा फैन का एग्जॉस्ट वेंट है। यहाँ पे हमारा पावर इनपुट पोर्ट मिल जाता है, एक फुल साइज एचडीएमआई पोर्ट मिल जाएगा और एक यूएसबी पोर्ट मिल जाएगा। यहाँ पे आप पेन ड्राइव वगैरह लगा सकते हो अपनी मूवीज वगैरह प्ले करने के लिए। और नीचे हमारे को ना यहाँ पे एक रिवर्स स्क्रू कह लो या कुछ भी, जैसे मतलब जो ट्राइपॉड पे अगर लगाना हो या फिर आपको किसी और चीज पे लगाना है, जिस पे कस देते हैं ना, जैसे जैसे रिंग लाइट वगैरह होती है, उस टाइप का यहाँ पे स्क्रू मिल जाएगा। और बाकी यहाँ पे हमारे को रबर ग्रिप्स मिल जाते हैं ताकि लगा के ऐसे मतलब ऐसे खिसके ना। अब एक projector के दो तीन की फीचर्स होते हैं, जैसे कि इसके अंदर आपको थर्टी थाउजेंड आवर्स की लैंप लाइफ मिल जाएगी। तो थर्टी थाउजेंड आवर्स भाई बहुत होते हैं, रोज एक दो घंटे भी चलाओगे तब भी डिवाइड कर लेना थर्टी थाउजेंड से कितने दिन चलेगा। और बात आती है ब्राइटनेस, जो projector में सबसे ज्यादा मैटर करती है। इसके अंदर आपको 1500 lumens मिलती है, और इस प्राइस सेगमेंट के दूसरे projector में देख रहा था वैसे ऑनलाइन, उसके अंदर ना 800 lumens की अप्रॉक्स मिलती है। अब इसकी 1500 lumens है या फिर ऐसी लिख दी बॉक्स पे, वो हम चेक करके आपको बताएंगे। एंड सबसे बड़ी बात, ये power bank compatible है, तो अगर ऐसी जगह भी यूज करना है जहां पे आपका पावर इनपुट पोर्ट आसपास नहीं है, तो इसके फाइव वोल्ट टू एम्पियर वाले पोर्ट में आप power bank लगा के डायरेक्टली आप इसको चला सकते हो। तो ये भी काफी सही चीज है। मान लो गाड़ी वाड़ी में आप जा रहे हो कहीं, इसको गाड़ी के बीच में लगा के ऊपर फुल चांद सितारे, रॉल्स रॉयस फीलिंग नॉर्मल गाड़ी में छह हजार रुपए में। तो बस ये हो गया इसके बारे में सब कुछ। अब सीधी बात कर लेते हैं picture quality and all, setup लगाते हैं अपना बढ़िया, गेम वेम मूवी सब चलाऊंगा तुम्हारे सामने। साढ़े छह हजार रुपए में फुल वसूली करनी है, इतना बड़ा पर्दा लगा दिया डेढ़ सौ इंच का, क्योंकि कहते हैं डेढ़ सौ इंच तक सपोर्ट है इसके अंदर। अब देखते हैं हमारे को वन फिफ्टी इंच में मतलब क्लैरिटी देगा या नहीं देगा। आओ सेटअप करते हैं। तो भाई यहाँ पे हमने सेटअप कर लिया है हमारा ये रहा projector, और यहाँ पे हमने इसके साथ पी एस फाइव सेटअप कर दिया है फॉर मल्टीमीडिया गेमिंग, सब कुछ इसमें दिखा दूंगा मैं आपको। और यहाँ पे आप देख सकते हो इधर मैंने ऑडियो केबल लगा रखी है और इधर मैंने कैमरा कैप लगा रखी है, क्योंकि इसके अंदर का नीचे कोई एडजस्टमेंट दी नहीं है इन्होंने, जैसे स्क्रूज देते हैं ना कुछ projector के साथ, वो नहीं मिला इसके अंदर। जो पहला ड्रॉबैक मैं कहूंगा, तो आपको कुछ चीजें लगा के एडजस्ट करना पड़ेगा, जिससे हमारी जो सामने स्क्रीन है ना बिल्कुल स्ट्रेट आ रही है, वरना पहले टेढ़ी आ रही थी। और यहाँ पे हमने पी एस फाइव कनेक्ट किया है, और यहाँ पे जो हमारा projector है ten eighty P sixty hertz proper support करता है, तो आप देख सकते हो आउटपुट 1080p का हमारे को मिल रहा है यहाँ पे। और ब्रांड का कहना है कि मैक्सिमम 150 इंचेस तक ये सपोर्ट कर सकता है। अभी जो हमने पूरा रेजोल्यूशन इसका ले रखा है ना यहाँ पे, ये 120 इंचेस अप्रॉक्स मुझे लग रहा है कि इतना होगा, क्योंकि 60 इंचेस का टीवी था हमारे पास, उसके अकॉर्डिंग इसकी डबल लग रही है। तो 120 130 इंचेस मान सकते हो और इसमें भाई काफ़ी क्लियर दिख रहा है। एक भी चीज़ मतलब ऐसा पिक्सलेटेड नहीं है और ऐसा लग रहा फेड हो रखा है। एंड बात आती है ब्राइटनेस की 1500 ल्यूमेंस है तो भाई 1500 ल्यूमेंस की तरह क्लियर दिख रहा है स्क्रीन पे। ऐसा नहीं है कि बिल्कुल फीकी फीकी इमेज है। हाँ रूम में आपको अंधेरा तो ज़्यादा करना ही पड़ेगा। ऐसा नहीं है कि थोड़ी बहुत लाइट हो तब भी projector क्लियर दिखा देगा। तो जो प्राइस पॉइंट है उसके अकॉर्डिंग बढ़िया है। और जिसका कॉन्ट्रास्ट रेशियो है वन थाउज़ेंड is to one है और उसके अकॉर्डिंग जो ब्लैक्स एंड व्हाइट्स हैं वो बिल्कुल आपको मतलब इस प्राइस पॉइंट के हिसाब से ठीक ठाक मिल जाते हैं। तो भाई सबसे पहले मल्टीमीडिया के हिसाब से मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पे हमने जो 4K वाली जैसे एचडीआर वाली कुछ वीडियो होती है यूट्यूब पे वो चला रखी है। और कलर्स यहाँ पे आप देख सकते हो, कलर्स काफ़ी सही से दिख रहे हैं। बट स्टिल एक चीज़ मैं बोलूँगा कि projector की जो एक्चुअल क्वालिटी है जो हम अपनी आँखों से देख सकते हैं वो कैमरा में थोड़ी सी आपको बेटर लगेगी, क्योंकि हमारे को आईएसओ बढ़ाना पड़ता है उसको दिखाने के लिए ना। तो आपको जितनी ज़्यादा ब्राइट दिख रही है तो थोड़ी सी कम ब्राइट दिखेगी रियल लाइफ में। ये चीज़ मैं पहले क्लियर कर दूँ। बट ओवरऑल जिस डिस्टेंस पे हम इसको देख रहे हैं अप्रोक्सीमेटली मैं कहूँगा दस फुट दूर खड़ा हूँ मैं अपने projector से एंड टेन फुट के डिस्टेंस पे एक एक चीज़ क्लियर दिख रही है, कोई पिक्सलेशन नहीं है, कुछ नहीं है। डिटेलिंग बहुत बढ़िया है, कलर कंट्रास्ट बहुत अच्छा है एंड जो कलर्स ये प्रोड्यूस कर रहा है वो बहुत ही सही है जिस प्राइस पॉइंट पे ये आता है। एंड यस ये 1080p 60 एक्चुअल सपोर्ट कर रहा है, क्योंकि जो 60 हर्ट्ज की जो स्मूथनेस है वो हमारे को स्क्रीन पे पूरी मिल रही है। और एक छोटा सा ड्रॉबैक है इसके अंदर, अगर आप यूएसबी के थ्रू प्ले करते हो ना तो 60 एफपीएस वाली वीडियोस प्ले नहीं करेगा, 30 एफपीएस वाली करता है, तो उस चीज़ का थोड़ा सा ध्यान रखना। एंड यहाँ पे अगर बात करते हैं टेक्स्ट की, तो यहाँ पे आपको टेक्स्ट भी काफ़ी क्लियर नज़र आ जाता है, क्योंकि टेक्स्ट एक ऐसी चीज़ है जिसके अंदर थोड़ी ब्लरीनेस दिखती है प्रोजेक्टर्स में। पर यहाँ पे अगर आप देखोगे बड़ा टेक्स्ट है साफ़ है और venom टेक लिखा है ये भी साफ़ है, एंड इवन जो छोटा टेक्स्ट है नीचे ये भी काफ़ी क्लियर दिख जाता है। तो अगर आपको प्रेजेंटेशंस वगैरह के लिए चाहिए हो तो उसके लिए भी आप ले सकते हो, ऐसी कोई दिक्कत नहीं है। एंड इसके अंदर हमारे को फोकस नॉब तो मिल जाती है, बट इसके अंदर कोई की स्टोन करेक्शन नहीं मिलेगा। की स्टोन करेक्शन जैसे मैंने आपको पिछली वीडियो में दिखाया था ना कि अगर टेढ़ा projector भी रखा हो तब भी हम उसकी स्क्रीन को एडजस्ट कर सकते हैं, तो ये आपको बिल्कुल स्क्रीन के सामने ही रखना पड़ेगा फॉर एग्जैक्ट प्रोजेक्शन। और एक इसका मेरे को रिमोट का ड्रॉबैक लगा, जो इसका आईआर सेंसर है ना रिमोट का, वो ऐसे नहीं चलता, जस्ट रिमोट इसके projector के पीछे आपको लाना पड़ेगा, क्योंकि इसका projector के पीछे सेंसर है और बिल्कुल टीवी की तरह आपको उसके पीछे ले जाके सेट करना पड़ता है। तो यहाँ पे छोटा सा ड्रॉबैक कहूँगा कि आपको किसी भी डायरेक्शन से आप इसका रिमोट चला नहीं सकते। एंड बात करते हैं स्पीकर्स की, तो यहाँ पे जो स्पीकर की क्वालिटी है वो आपको ठीक ठाक मिल जाती है। मतलब अगर आप अकेले बैठ के देख रहे हो तो तो ठीक है, बट अगर आपको मूवी वगैरह एंजॉय करनी है, गेमिंग एंजॉय करनी है, तो उसके लिए डेफिनेटली आपको एक बढ़िया साउंड सिस्टम तो लगाना पड़ेगा। वो आप कनेक्ट कर सकते हो उसके अंदर एवी के थ्रू भी और 3.5 mm जैक के थ्रू भी। एंड बात करते हैं गेमिंग की, तो थोड़ी सी गेमिंग करके देख ली जाए। तो यहाँ पे मैं एल्डन रिंग खेल के देख रहा था। गेमिंग के मामले में आपको एक चीज बोलूँगा कि ना थोड़े जैसे डार्क गेम्स होते हैं ना, मान लो अगर आपको हॉरर गेम खेलना हो या जिस गेम के अंदर थोड़ा सा डार्क डार्क फील हो, वो आपको इसके अंदर लगेगा कि हाँ यार कि इतना मजा नहीं आएगा। जैसे एल्डन रिंग भी मैं यहाँ पे खेल के देख रहा हूँ, तो यहाँ पे ना जो जैसे घास हो गई या साइड की चीजें होंगी वो इतनी ज्यादा ऐसी मतलब क्लियर नहीं है, तो हाँ मैं कहूँगा वो वाली फील तो नहीं आएगी जैसे एकदम एक थोड़े महँगे वाले projector में आती है, बट काम चला सकते हो आप इसके साथ, ऐसी कोई दिक्कत नहीं है। अब जैसे कि हमारा ये वाला जो गेम है एस्ट्रो प्ले रूम, इसके कलर्स बढ़िया हैं, थोड़ा सा जैसे वाइब्रेंट टाइप का गेम बना हुआ है, इसके कलर्स मतलब सब चीजों में से ब्राइट ब्राइट से लगते हैं। तो इस टाइप की गेम्स आप इस projector पे एंजॉय कर सकते हो। अब चाहे गेम कह लूं या मूवीज कह लूं, जिसके अंदर थोड़ा सा भी डार्क टच होगा ना, उसमें आपको एक बारी को लगेगा कि ना मजा नहीं आ रहा। एंड यस, आपको अगर इसके ओएसडी सेटिंग्स दिखाऊं तो प्रोजेक्शन मोड आपको मिल जाएगा, फ्रंट बैक, इन्वर्ट बैक वगैरह सब कुछ। यानी कि अगर आप सीलिंग माउंट करोगे तो उसके अकॉर्डिंग उल्टा सीधा आपको करना हो तो वो भी आप यहाँ पे मैनेज कर सकते हो। एंड उसके बाद इमेज स्केलिंग आ जाएगी, तो ये जैसी भी स्केलिंग है आपकी वॉल पे करना है या आपका प्रोजेक्शन स्क्रीन पे करना है, वो उसके अकॉर्डिंग आप कर सकते हो। और जो एस्पेक्ट रेशियो है वो भी हम यहाँ पे चेंज कर सकते हैं। मेरे को सोलह रेशियो नौ सही लगता है, फोर रेशियो थ्री इतना मतलब वो अजीब सा ही कर देता है सब चीजों को। और पिक्चर मोड आपको यहाँ पे मिल जाएगा। तो अभी मैंने यहाँ पे सॉफ्ट कर रखा है, उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे आप काफी चीजें मैनेज कर सकते हो। जैसे डायनेमिक जो है ना, गेम के टाइम पे डायनेमिक ज्यादा बढ़िया लगता है, मैं आपको दिखाता हूं। अब ये देखो, डायनेमिक मैंने सेट किया, उसके अकॉर्डिंग काफी चीजें यहाँ पे हमारी ब्राइट हो जाती है, थोड़ी सी ऐसे ओवर एक्सपोज सी हो जाती है। तो गेमिंग वगैरह के लिए या फिर कोई ऐसे डार्क टाइप की गेम्स खेलोगे या फिर कोई ऐसी मूवी देखोगे उसमें आप डायनेमिक सेट कर सकते हो। बाकी हाँ, अगर आपको कुछ भी नहीं करना उसके अंदर यहाँ पे आपको यूजर भी मिल जाता है। यूजर में सारी चीजें आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे सेट कर सकते हो, जैसे कंट्रास्ट, ब्राइटनेस, कलर, शार्पनेस। और उसके बाद आपको आपके system settings, OSD language, software update अगर कोई आता है इनकी वेबसाइट के थ्रू आप डाउनलोड करके वो यूएसबी के थ्रू अपडेट कर सकते हो। बाकी वही बेसिक सेटिंग है जिसकी आपको कोई जरूरत नहीं है। तो भाई इसका पूरा रिव्यू था ZEBRONICS PIXAPLAY 11 और 1500 lumens के साथ आता है। 1080p 60 रेजोल्यूशन आप इससे ले सकते हो। एंड भाई छह साढ़े छह हजार रुपए के हिसाब से कोई दिक्कत नहीं है projector में। मैंने ज्यादा रिव्यू नहीं करे हैं, बट रिव्यू करने से पहले भाई हम भी दूसरे रिव्यूज देखते हैं एंड उसके अकॉर्डिंग स्पेसिफिकेशन हो एंड जो क्वालिटी हो और जो भी चीजें मतलब एक projector में कंसिडर होनी चाहिए वो मैं चेक कर चुका हूँ। इस प्राइस पॉइंट के हिसाब से ऐसी कोई दिक्कत नहीं है। और बाकी जो ड्रॉबैक्स हैं, एक तो रिमोट वाला मैंने आपको बताया जो उसके पीछे सेंसर है तो बिल्कुल पीछे लाके चलाना पड़ता है, एंड सामने कोई भी ऐसा स्क्रू वाला सिस्टम नहीं है जिसमें आप ऊपर नीचे कर सको। वैसे आप इसको ट्राइपॉड पे माउंट कर सकते हो, ट्राइपॉड को तो आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हो। तो अगर आपको ऐसे टेबल माउंट करना हो तो उसके हिसाब से एक छोटा सा ड्रॉबैक था, मैंने बता दिया। एंड यस, की स्टोन करेक्शन भी आपको नहीं मिलती, तो बिल्कुल स्ट्रेट होना चाहिए projector आपके प्रोजेक्शन स्क्रीन से, टेढ़ा वेढ़ा रख के आप की स्टोन को नहीं एडजस्ट कर सकते। तो ये कुछ साथ में कॉन्स भी थे जो मैंने आपको बता दिए, बट स्टिल मैं कहूंगा इस प्राइस पॉइंट में इतनी एक्सपेक्टेशंस रखना ज्यादा नहीं, वरना फिर बजट बढ़ाओ, बढ़िया चीज लो। लेनी है लिंक है डिस्क्रिप्शन में, वहां से ले भी सकते हो। एंड यस, बस आज की वीडियो के लिए इतना ही था, और कुछ और क्वेरीज, कोई सजेशन, कुछ जो भी कहना हो यार कमेंट में लिख देना भाई के लिए। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।